Hello everyone, this is Anita and welcome back to my channel the knowledge ocean. अब तक हम अपनी वर्ल्ड सेवन वंडर्स की सीरीज में सिक्स वंडर्स के विषय में डिस्कस कर चुके हैं। आज हम बात करेंगे अपने लास्ट वंडर Chichen Itza के बारे में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Chichen Itza लगभग 1200 साल पहले माया सभ्यता के लोगों द्वारा बनाया गया शहर है, जो कि चार वर्ग मील के क्षेत्र में फैला हुआ है। Chichen Itza का मीनिंग है at the mouth of the well of Itza. यह मैक्सिको के Ukatan राज्य के पूर्वी भाग में स्थित है और Ukatan का आधार है। Chichen Itza अपने बड़े पिरामिडों और मंदिरों के लिए काफ़ी फेमस है और इसे पत्थरों से बनाया गया है। पूर्व कोलंबियाई माया सभ्यता के लोगों ने Chichen Itza को नौवीं से बारहवीं शताब्दी के बीच में बनाया था, लेकिन इसकी खोज 514 एडी में पादरी लकिन चैन द्वारा की गई थी। यहाँ का सबसे ज़्यादा फेमस टेम्पल है कुकुलन टेम्पल, जिसे अल कैस्टलो भी कहते हैं। इस टेम्पल की चार साइड्स हैं और सभी तरफ इक्यानवे सीढ़ियां हैं। इसकी ऊंचाई 30 मीटर है और इसमें नौ स्तर हैं। साल 2006 तक पर्यटकों को कुकुलन टेम्पल पर चढ़ने की अनुमति थी, लेकिन कुछ पर्यटक इस टेम्पल पर चढ़ाई करते समय गिर गए थे, जिसके बाद इस टेम्पल में पर्यटकों की चढ़ाई पर रोक लगा दी गई। यहाँ बहुत से पिरामिड हैं और टेम्पल हैं, जिसमें से एक है द टेम्पल ऑफ वॉरियर्स। इस टेम्पल के चारों ओर सौ कॉलम से यह घिरा हुआ है। कासा कोलोराडो इसकी सबसे अच्छी इमारतों में से एक है और यहाँ के सभी मंदिरों में तीन सौ पैंसठ सीढ़ियाँ हैं, जो कि साल के प्रत्येक दिन को दर्शाती हैं। Chichen Itza को मोस्टली अपने मिस्टीरियस साउंड के लिए जाना जाता है। अगर यहाँ किसी भी तरह की आवाज़ की जाती है तो वह आवाज़ रिफ्लेक्ट होकर एक अनोखी आवाज़ में बदल जाती है। यहाँ नीचे खड़े होकर अगर कोई ताली बजाता है तो वह आवाज़ रिफ्लेक्ट होने के बाद चिड़ियों की चहचहाट में बदल जाती है और ऐसे लगता है जैसे कि कई पक्षी आपस में बात कर रहे हों। और अगर कोई आधार पर खड़े होकर ड्रम बजाता है या चिल्लाता है तो हर बार एक अलग आवाज़ सुनाई देती है। 1998 में कैलिफोर्निया के ध्वनि विशेषज्ञ डेविड लुमैन ने Chichen Itza पर रिसर्च की और इसके बाद भी बहुत से ध्वनि विशेषज्ञों ने इस रहस्य को सुलझाने की कोशिश की, लेकिन कोई भी किसी भी निष्कर्ष पर नहीं पहुंच सका। कुकुलन टेम्पल की एक और विशेषता यह है कि इसकी एक तरफ की सीढ़ियों पर सूरज की रोशनी पड़ती है तो यहाँ सांप की आकृति बन जाती है और जब इस सीढ़ियों पर चढ़ते हैं तो ऐसी आवाज़ सुनाई देती है जैसे कि एक बाल्टी में बारिश का पानी गिर रहा हो। इस पिरामिड का रहस्य इसे और भी दिलचस्प बनाता है। इस विषय में ये कहना मुश्किल है कि माया सभ्यता के लोगों को इस विषय में पता था या उन्होंने ध्वनि रिफ्लेक्ट करने के लिए इन पिरामिड्स का निर्माण कराया था। 1532 के अंत में स्पेनिशों ने Chichen Itza पर हमला किया, लेकिन स्पेनिश हमलावर मोटेजो द यंगर ने Chichen Itza को नया नाम दिया सियूडाड रियल।
पहले तो इसे किसी का प्रतिरोध का सामना नहीं करना पड़ा और उसने शहर के चारों ओर की ज़मीन को बांटकर अपने सैनिकों को पुरस्कार में दे दिया। लेकिन समय बीतने के साथ माया सभ्यता के लोग और अधिक आक्रामक हो गए और उन्होंने अंततः स्पेनिश लोगों की घेराबंदी कर दी और तट से उनकी आपूर्ति का मार्ग भी काट दिया। इस तरह उन्होंने स्पेनिश लोगों को प्राचीन शहर के खंडर तक सीमित कर दिया। कई महीनों बीत गए, लेकिन स्पेनिश लोगों को बाहर से कोई सैन्य सहायता नहीं मिली और इस प्रयास में उन्होंने लगभग 150 सैनिकों को खो दिया और अंत में हार मानकर 1534 में रात के अंधेरे में Chichen Itza को छोड़कर चले गए। 1535 तक सभी स्पेनिश Ukatan छोड़कर जा चुके थे। लंबे समय तक जीर्ण पड़े रहने के बाद 1923 में Chichen Itza परियोजना स्टार्ट हुई, जिसके तहत राष्ट्रीय मानव विज्ञान और इतिहास संस्थान इसकी मरम्मत कराता है। आज भी इसकी मध्य और उत्तरी समूह के कुछ हिस्सों की मरम्मत चल रही है, इसलिए यह भाग अभी पर्यटकों के लिए खुले नहीं है। Chichen Itza को अलग अलग भागों में विभाजित किया गया है, जिसे चिचेन वीजो और चिचेन नुवो कहते हैं। 29 मार्च 2010 तक स्मारकों के अंतर्गत आने वाली भूमि निजी स्वामित्व वाली भूमि थी, जब इसे Ukatan राज्य द्वारा खरीदा गया। सिनोट सागाराडो 60 मीटर व्यास के साथ यहाँ का सबसे बड़ा सिंक होल है। यहाँ डिसेंडिंग गॉड के मंदिर में पर्यटकों को जाना अलाउड नहीं है। अपनी इसी खूबसूरती, रहस्य और विशेषताओं के कारण 1988 में Chichen Itza को वर्ल्ड हेरिटेज साइट की लिस्ट में शामिल किया गया और 2007 में इसे वर्ल्ड सेवन वंडर्स की लिस्ट का हिस्सा बनाया गया। अब हमारी सेवन वंडर्स की सीरीज़ का यहीं पे अंत होता है, यानी अब तक हम अपने इस वर्ल्ड सेवन वंडर्स के सभी वंडर्स के बारे में डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। अब मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.